को यह confirmed खबर मिली कि पाकिस्तान का हाइग रैंक्ट एलिटी टेर्रिस जिसका नाम की कारी है वो जो की काफी समय से रोज़ारी और पुंच के इलाके में अक्टर को टेर्रिस का दुबारा सुचना मिला कि इनकी यहां पर गतिविदियां चल रही है इस खबर के आदार पर सर् को मैं ब्रीफिंग करूंगा कि पिछले कुछ दिनों से हमको यह लगाजार खबर मिल रही थी कि दो टेर्रिस काला कोट के इलाके में यहां पर अपनी कतिविदिया बढ़ा के उन्होंने काम बढ़ा रखा है और उन्हें इस तारीक के रात को हमको यह कंफर्म्ड खबर मिल के यहां पर शामिल हुआ है इस खबर के अधार पर तुरंत सारे सेक्योरेडी फोसे जहां पर शामिल राश्य राइफल्स जमो कश्पीर पुलीस और बाकी इंटी इजेंसी इन्होंने तुरंत ऑपरेशन को कारगर रूप में शामिल किया प्लानिंग की और साथी साथ तु चुरू कर दिया नोंने 22 तारीक को करीबन साड़े आड़ वजे आड़ वज के 30 मिनट पर दुबारा जनल एरिया काबुकोट जहां पर पहले खबर आई थी इन दो टेर्रेस का दुबारा सूचना मिला कि इनकी यहां पर आक्तिविदिया चल रही है इस खबर के आधार पर सर्च ऑपरेशन्स लांच किये गए क्योंकि इस इलाके में जंगली इलाका है जंगल के इलाका है और साथ में कुछ सिविलियन लोकों के धोग भी हैं बड़े तफसील से हाँ पर प्लानिंग की गई थी ऑपरेशन्स की जिस इलाके में हमारी पार्टी सौच कर रही थी उस सिविलियन्स को खत्रा कि सिविलियन्स की जान को खत्रा जहांकि वहां पे लेडिस भी थे और बच्चे भी थे जो पार्टी के कमांडर थे कैपन प्रांजल सबसे पहले वो कबर से बहार निकल के उन्होंने जो बच्चों को और लेडिस को वहां से सेफ्टी के लिए निका लगातार बनाके रखे ताकि वो टेरेस्ट वहां से निकल ना पाए साथ ही साथ बाकी जो कॉलम्स थे जिस ऑपरेशन के लिए तैयारी हालत में थे तुरंत ही वो लॉंच हो गए थे और इस लाकी के लिए उन्होंने बिल्ड अप करना शुरू कर दिया था कैपन प्रांजल की टीम कब तकरीबन आदे गंडे तक उनको लगातार टर्रेस को घमासान में जवावी हमला बारबार करते रहें इसी समय के दोरान एक बुलेट की वज़े से जो उनको लोगी अपने इनके सर्बे लगी इसके वज़े से उनको शाहदत मिली और उन्हें अप का सबसे महतुक पून हिसा यह था कि उन्होंने मिलकुल कॉंटाइट को ब्रेक नहीं होने दिया उस इलाके की अंडर ग्रोथ बोल्डर्स बहुत ही मुश्किल टरेन इस सब का एडवांटेज लेके टेर्रेस जंगल के अंदर चले गे और लगातार फायर को उन्होंने बरक काफी समय तक चलता रहा और इस समय के दौरान धीरे धीरे करके हमारे स्पेशल फोसेज और हमारे बहादुर जवान इन टर्रेस के नजदीक आए इस प्रक्रिय के दौरान हमारे तीन सोल्जर्स शुरू में धायल हो गए थे उसके बाद बाद में कंफर्म हो गया कि वो अपने चोड की विज़े से उनका साक्रिफाइस हो गया था पर यह फार फाइडिंग कंटिन्यू होता रहा और यह यकीन किया गया कि यह टर्रेस वह अन्देरा होने वाला है और इसके वेज़े से साथ ही साथ एडिशनल टूप्स की बिल्डप और प्लानिंग करी गई थी ताकि फिर वहां से कोई निकल ना पाए इसमें हमारे अन्ने आरार यूनेट 54 आरार, 2SF, 63 आरार, 9SF, सभी टूप्स, इंक्लूडिंग जेकेपी, नोंने को एस्टाब्लिश किया और यकीन किया कि उनकी पूरा अच्छी तरह से इस इस इलाके को कंट्रोल में आसिल कर सके, रात भर इस इलाके को UAV के द्वारा, नाइट एनेबल कामरास और मॉडन एक्यूप्मेंट जो कि ऑपरेशन के इस्तमाल किये जा रहे थे, उसके स नाहेता से इस इस इलाके पर अच्छी तरह से निग्राई बनी रखी गई और यह एकीन किया कि टर्रेस्ट वहां से निकल ना पाए 23 तारीक के सुबह, फर्स लाइट पे दुबारा सहज की कारवाई को आगे बढ़ाया गया और इसमें करीबन 7 बच के 40 मिनिट पर एक टर्रेस्ट जो कि उस कॉड़न के अंदर ही था पर निकलने की कोशिश कर रहा था, उसको हमारे पारेटर पर सचिन ने उसको फायर के दौरान सचिन घायल हो गये, पर तुरंधी 2SF और 9SF की बागी टीम्स ने तुरंधी बिल्ड़ प कर लिया था और ये फायर को लगाता बनाया रखा गया और करीबन करीबन 1330 बेजे तक दूसरे टेरेस्ट भी इलिमिनेट कर दिया गया, इस ऑपरेशन में लास्ट नाइक संजे बिश्ट जो की हाली में बुद्दल की इलाके में भी टेरेस्ट के साथ ऑपरेशन में ही शामिल हुए थे और पारेट उपर सचन, इन्होंने अपना सर्वोच बलिदान दिया, we are very proud of them, they fought well, they fought hard and they fought for their brothers, इन्होंने देश के सर्वोच इज़त के लिए और टेरेस्ट के लिए जो सहादत प्राप्ट की है, हम सबको इनसे प्रेंडा मिलती है, और ये यकीन दिलाते हैं आपको कि ये कारवाई आगे भी बरकरार हैगी, ये दोनों ही टेरेस्ट, फॉर्ण टेरेस्ट थे, जिनमें से एक था जो की कारी था, वो बहुत ही वांटे टेरेस्ट था, और ये यकीन में आया है कि इनो ने पाकिस्तान और अफगणिस्तान के इलाके में इनो ने ट्रेनिंग आसल किये, और कारी एक आईडी एक्सपर्ट भी है, और बहुत ट्रेंड स्नाइपर भी है, काफी विशेशने स्चूत्रों से ये भी पता चला है कि कार कि इसके अलावा कांडी के लाके में जो सिक्यर्टी फोसेस के उपर भी जो हमला किया गया था इसके उपर भी कारी का शामिल होने का खबर मिला है इस ऑपरेशन में भावी मात्रा में गोला बारूत युद का समान रिकवर किया गया है जिसे भी यह अंदाजा लाज़ा सकता है कि इन टेरेशन की यह प्लानिंग थी कि इस टेरर अक्टिविटीज को यहां पे और बढ़ाया जाए और सिविलन पॉपुलेशन को अंदर देशत फलाया जाए अभी यह ऑपरेशन खतम नहीं हुआ है ऑपरेशन परकरार है सर्ज की प्रक्रिया जारी है और यह ऑपरेशन जो कल जिसकी सक्सेस हासिल हुई है जिसमें यह दोनों टेरेश को मार गराय गया यह एक आपसी ताल मेल जो की जेकेपी भारते सेना और बागी सेक्रेशन कर रहे हैं उसकी एक पहचान है और मैं यकीन दिलाता हूँ कि यह प्रक्रिया आगी भी बनी रहेगी और आने वाले दिनों में और भी सक्सेस हासिल किये जाएंगे थांक्यू दन्यवाद